बहुत बहुत स्वागत है आपका। Thank you very much for coming to the session. तो आज की प्रैक्टिस शुरू करते हैं। देखिए, कुछ डेली यूज के sentences हैं, जैसे कि तुम्हें क्या लगता है तुम क्यों फेल हो गए, राइट? तुम्हें क्यों लगता था कि बिना पढ़ाई करे पास हो जाओगे, अगला मौसम पतझड़ का आएगा, सब सूना सूना लगेगा। एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है ना, ये हमारे हिंदी के sentences हैं, इनको इस वर्ड ऑर्डर में नहीं बोला जा सकता और कुछ कंडीशंस में हमको वर्ड्स भी बदलने पड़ते हैं। तो वो sentences को किस तरीके से नेचुरली बोलना है, वो और sentence structures देखेंगे, grammar साथ के साथ समझेंगे और ऑल्टरनेटिव्स देखेंगे कि और कितने तरीके से इसी बात को English में बोला जा सकता है, right? So please stay tuned and watch this session to the end, पूरा देखिएगा। जैसे कि तुम्हें क्या लगता है तुम क्यों फेल हो गए, देखिए इसको बेसिक तरीका देखेंगे और इसको अच्छे तरीके से नेचुरली किस तरीके से बोला जाएगा। See, why do you think you failed. दो तीन सेशंस में अभी हमने इसकी काफ़ी प्रैक्टिस करी है। तो ये स्ट्रक्चर होता है जब हम दो क्वेश्चंस करते हैं, तुम्हें क्या लगता है तुम फेल क्यों हो गए, तो ये दो क्वेश्चंस हैं, आप इसको इस तरीके से कह सकते हैं, what do you think question mark, अलग सेंटेंस किया, what do you think why did you fail. लेकिन वो अच्छा तरीका नहीं है अगर आप एक रीजन पूछ रहे हैं, एक साथ में पूछ रहे हैं स्पेसिफिक एक ही वजह का, so why do you think you failed, पहले वाला क्वेश्चन रहेगा और आगे वाला केवल न्यूट्रल स्टेटमेंट हो जाएगा। So why do you think you failed, इस तरीके से। जैसे कि तुम्हें क्या लगता है वो कब आएगा, तो व्हेन डू यू थिंक, समय पूछ रहे हैं, so when do you think he will come, right. तुम्हें क्या लगता है उसने तुम्हारी मदद क्यों नहीं करी, तुम्हें क्या लगता है उसने तुम्हारी मदद क्यों नहीं करी, so why do you think he didn't help you, getting my point. तो जब आप 10-12 sentences बोल लेंगे इस प्रकार के तो ये स्ट्रक्चर याद हो जाएगा। So why do you think you failed, आपको क्या लगता है फेल क्यों हो गए, तुम्हें क्यों लगता था कि तुम बिना पढ़ाई करे पास हो जाओगे। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है और बहुत ही बेसिक सी चीज़ थी जो मैंने दो तीन बार एम्फेसाइज करके कहा था कि हमको याद करनी है। तुम्हें क्यों लगता था कि तुम बिना पढ़ाई करे पास हो जाओगे, हम पास्ट की बात कर रहे हैं, तुम्हें क्यों लगता था पास हो जाओगे, पास में कुछ लगता था फ्यूचर के प्रति, तुम्हें क्यों लगता था बिना पढ़ाई करे पास हो जाओगे। So why did you think, simple past में लगता था आपको, so why did you think you would pass without studying, getting my point. तो why did you think you will pass without studying अगर हम कह देंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि पास में कुछ सोचा गया कुछ करने का, पास में कुछ इमेजिन किया गया फ्यूचर के लिए, तो वहां विल की जगह वुड का इस्तेमाल कर लेते हैं, राइट। जैसे कि why did you think you would pass without studying, जैसे इसके बेसिस पे फिर से एक एग्जांपल दूं मैं आपको, मैंने सोचा था कि तुमको पार्टी में बुलाऊंगा, पास में सोचा था कुछ करने का, तो I thought I would invite you for the party. मैं अगर यहाँ पर ये कह दूं I thought I will invite you for the party तो गलत हो जाएगा, right. So why did you think, past की बात है, पास्ट में सोचा था, why did you think you would pass without studying, right. Look at the next sentence, I hope समझ में आया होगा, आया हो तो प्लीज लाइक बटन दबा दीजिएगा। नाउ शायद मैंने उतनी मेहनत से पढ़ाई नहीं करी जितनी मेहनत से मुझे करनी चाहिए थी। इसके अंदर क्या है, कि बिल्कुल सिंपल सा शुड हैव का थोड़ा सा इस्तेमाल सीखेंगे। शायद मैंने उतनी मेहनत से पढ़ाई नहीं करी जितनी मुझे करनी चाहिए थी। चाहिए थी तो शुड हैव. सो बिल्कुल सिंपल, मे बी अपने आप में एक सेंटेंस ही समझ लीजिए, हो सकता है पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर हर जगह लग जाएगा, अंदाजा लगा रहे हैं शायद। परहैप्स भी कहा जा सकता है, परहैप्स इसका मतलब है ही लिटरल शायद। So maybe I didn't study as hard, उतनी हार्ड नहीं, अच्छी तरीके से नहीं पढ़ाई करी। Maybe I didn't study as hard as I should have. Should have का मतलब ये कुछ काम हो जाना चाहिए था। देखिए आपको पढ़ना चाहिए, यू शुड स्टडी। अब अगर आप कह रहे हैं कि कर लेना चाहिए था तो यू शुड हैव, और ये काम कर लेना चाहिए था, यू शुड हैव स्टडीड। लॉजिक क्या है, जैसे मैं इस सेंटेंस को थोड़ा पूरा करूं, इसको हम इस तरीके से कह सकते हैं, तो maybe I didn't study as hard as I should have studied. ये जो स्टडीड है ये थर्ड फॉर्म है। किसी भी सेंटेंस में अगर हैज हैव हैड इस्तेमाल हो जाएगा तो थर्ड फॉर्म का ही हम इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो की स्पीड कम या ज़्यादा लग रही है तो स्क्रीन पे टैप करिए, सेटिंग आइकॉन आपको दिखेगा, उससे आप वीडियो की स्पीड कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बट प्लीज़ स्टे ट्यून, पूरा देखिएगा। So maybe I didn't study as hard as I should have studied. जैसे तुम्हें मुझसे क्वेश्चन पूछना चाहिए था तो you should have asked me the question, right. अब यहाँ पर हम अंदाज़ा लगाएं, होता क्या है जब आपको I didn't study as hard as clear हो गया, शुड हैव क्लियर हो गया, इसी में फिर एक और वर्ड एक्स्ट्रा जुड़ेगा, तो एक बार में सब नहीं आएगा। पोर्शंस को समझते जाइए, आदत में डालते जाइए बोल बोल के। अब मैं कहूँ कि शायद मैंने इतनी मेहनत नहीं करी जितनी मुझे करनी चाहिए थी, तो ये मे बी हटा दो यहाँ से, राइट। मे बी कह दिया आपने, या फिर आप इस चीज़ को ऐसे कह सकते हैं I might not have. Might not have जब आपने कहा तो माइट से आपने इंडिकेट कर दिया पास्ट की बात कर रहे हैं कि पास्ट का अंदाजा लगा रहे हैं। I might not have studied as hard as I should have. Getting my point? तो ये आ, कुछ एक पोर्शंस हमको याद ही होने चाहिए, इतना याद होगा, एज एज लगाना है बिकॉज कंपेयर कर रहा हूं मैं। तो I might not have studied as hard as I should have studied. आगे कहना चाहें तो रिडंडेंट हो जाएगा, हालांकि उसकी ज़रूरत नहीं है। तो आपको आई होप समझ में आया होगा। मे बी भी कहा जा सकता है या फिर आई माइट नॉट हैव भी कहा जा सकता है, शायद मैंने नहीं किया इसलिए इस तरीके से अंदाज़ा लगा रहे हैं आप। I hope look at the next sentence. तुम सही समझे, तुमने सच में पढ़ाई नहीं करी। तुम बिल्कुल सही समझे, तुमने सच में पढ़ाई नहीं करी। जब कोई व्यक्ति आपकी भावना को समझ गया है, तुम सही समझे, तो मैसेज की बात है। So you got it right. देखिए यू गॉट इट राइट अपने आप में एक फ्रेज है बना हुआ, यानी कि जो मैं मैसेज पहुंचाना चाह रहा हूं, जो चीज़ क्लियर है आप बिल्कुल उसके प्रति सही समझ गए हैं। You got it right, you actually didn't study. देखिए इसमें हम कह रहे हैं यू एक्चुअली डिडंट स्टडी। किसी भी सेंटेंस में डिड का इस्तेमाल हो जाएगा तो फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का ही इस्तेमाल कहेंगे, right. So I didn't go यानी कि मैं नहीं गया, क्योंकि डिड से आपने ऑलरेडी इंडिकेट कर दिया, you talking about past, so you got it right, आप सही समझे, you actually didn't study, right. इसी में आप इंडीड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इंडीड का मतलब होता है वास्तव में, सो यू राइट। यहां कहा यू गॉट इट राइट यानी इस बात को आप सही समझ गए, यू आर राइट यानी आप सही कह रहे हो, राइट। इंटरचेंजेबली यूज किए जा सकते हैं लेकिन पता होना चाहिए, या फिर you are right, you didn't study indeed.
आपने वास्तव में पढ़ाई नहीं करी, you are right या फिर you got it right, right. दोनों में फर्क क्या है? You got it right मतलब मैसेज को सही समझे, you are right यानी जो कह रहे हो वो सही है, right. Look at the next sentence, अगला मौसम पतझड़ आएगा, अगला मौसम पतझड़ आएगा। So the next season is autumn. Autumn का मतलब होता है पतझड़। और देखिए सीजन और वेदर में काफी कई कई जगह पे हम गलत कर देते हैं। सीजन होता है जो मौसम बदलता है ना, सर्दी गर्मी बरसात, ये सारी चीजें जो है ये सीजन है। वेदर का मतलब होता है temperature. The weather is very humid today, यानी मैं इस एटमॉस्फेयर की बात कर रहा हूं, सीजन की नहीं। The weather is very hot, the weather is very cold, the weather is very humid, right. Season वो है जो रेनी सीजन है, विंटर है, समर है, ऑटम है, ये सारे के सारे सीजन्स हैं, right. So the next season is autumn. अब हिंदी के सेंटेंस को देखिए, अगला मौसम पतझड़ आएगा। सारी हिंदी नहीं मिलानी है आपको, मिला करके मौसम के लिए हम इज वगैरह बहुत सिंपल तरीके से यूज करते हैं। मान के चलिए मैं ये सेंटेंस बोलने की कोशिश करूं, अभी बरसात का मौसम चल रहा है, राइट। तो बरसात का मौसम चल रहा है को ना बता करके सिंपल कह दूंगा इट्स रेनी सीजन, समझ जाएगा सामने वाला, क्योंकि इट्स कह करके मैंने अवस्था बता दी, अवस्था कैसी है, राइट। तो चल रहा है कहना कंपलसरी नहीं है, because English is spoken its own way, अपने तरीके से बोली जाती है। कई सारी चीजें हैं जो हमें सुन के सीखनी पड़ती है, इसको कैसे बोला जाएगा हिंदी से मिलान नहीं किया जा सकता। एक मिनट और लूंगा मैं आपका, प्लीज स्किप मत करिएगा इस पार्ट को। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि रोजाना एक वीडियो डालते हैं हम आपके लिए। और नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, जिससे कि जैसे ही हमारा वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, so that you don't miss any video, right. और दूसरा, आप हमारी लाइव क्लासेस भी अटेंड कर सकते हैं। उसके सबसे बड़े दो फायदे ये हैं। सबसे पहले हम आपको अपने प्रैक्टिस ग्रुप में ज्वाइन करेंगे, जहां पे आप 200-300 पार्टिसिपेंट्स के साथ रियल टाइम में प्रैक्टिस कर सकते हैं। पूरा दिन ऐसी कॉन्वर्सेशन चलती रहती है, कौन सा मौसम चल रहा है, अगला मौसम कौन सा आएगा, पतझड़ का मौसम कितने दिन तक रहेगा, तो ये छोटे-छोटे सेंटेंसेस पता चल जाते हैं, इस बात को कहाँ से शुरू करना है, कहाँ ख़त्म करना है। और सिर्फ चैटिंग नहीं करते हैं, होता क्या है, फ़ोन पे बात कर सकते हैं। जब आप कॉन्वर्सेशन करेंगे तो पता चलेगा कितनी जल्दी रिस्पॉन्ड कर पा रहे हैं, इंस्टेंटली सेंटेंस याद आ रहा है या नहीं आ रहा, ट्रांसलेशन ज़्यादा कर रहे हैं, नेचुरली बोल रहे हैं या फ्रेसेस वगैरह यूज़ कर रहे हैं या नहीं, राइट। तो अपना लेवल खुद से पता चलेगा जब बात करेंगे। वॉइस चैट का ऑप्शन होता है, कभी भी कॉल स्टार्ट करिए, लोग जो भी फ्री होते हैं आपको ज्वाइन कर लेते हैं, तो ग्रुप में प्रैक्टिस करेंगे, ऑल्टरनेटिव्स पता चलेंगे, ब्रॉड इंग्लिश पता चलेगी, वोकेबलरी पता चलेगी, सारा गेम एटमॉस्फेयर का है। तो वहाँ ग्रुप आपको पूरा दिन कुछ ना कुछ नया सिखाता रहता है, राइट। और फिर शाम को हमारी लाइव क्लासेस होती हैं, तो वहां पर भी simply come together every evening and we discuss some complicated grammatical rules, sentence structures and alternatives for 2 hours. 2 घंटे डिस्कशन करते हैं कि भाई इस सेंटेंस को मुझे इंग्लिश में बोलना है, कैसे बनेगा, या मैंने कोई grammar सुनी है, मेरे को कंफ्यूजन हो रहा है, ये grammar क्या है, क्यों यूज हो रहा है, इस तरीके से सेंटेंस क्यों बोला जा रहा है। ज़्यादा कुछ नहीं है, 40-45 लिटरल ग्रामेटिकल रूल्स होते हैं एडवांस grammar वगैरह मिला करके, राइट। तो वो समझ लेने हैं। 300 करीबन स्ट्रक्चर्स हैं, सिचुएशंस हैं। 15-20 दिन में सारे डाउट्स एंड कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और sentences को आदत में डालने के लिए प्रैक्टिस पार्टनर्स मिल जाएंगे, फ्रेंड्स बन जाएंगे। जितनी चाहें जब चाहें प्रैक्टिस करिए, क्योंकि हम कोई मंथली फीस चार्ज नहीं करते। एक बार छोटा सा अमाउंट आपको पे करना है, उसके बाद जब तक आप English में फ्लुएंट नहीं हो जाते तब तक आप हमारी क्लासेज अटेंड कर सकते हैं, ग्रुप में प्रैक्टिस कर सकते हैं। Everything is unlimited for you, right? तो व्हाट्सएप कर दीजिएगा, लाइव क्लासेज में आइए। I will be waiting for your message and let's get back to it now. सारे पेड़ पौधे मुरझा जाएंगे, जैसे कि the next season is autumn, सारे पेड़ पौधे मुरझा जाएंगे। So all the trees and plants will wither. Will wither, wither का मतलब ही होता है मुरझा जाना। So all the trees and plants will wither. Now फूल और पत्तियां पेड़ों से झड़ जाएंगे, फूल और पत्तियां पेड़ों से झड़ जाएंगे। So flowers and leaves will fall from the trees. Fall from the trees भी कहा जा सकता है और फॉल ऑफ द ट्रीज भी कहा जा सकता है। जैसे कि flowers and leaves will fall off the trees. Off का मतलब हो गया अलग हो जाएंगे, फ्रॉम का मतलब है वहां ओरिजिनेट हुए और वहां से अलग हो जाएंगे। हालांकि you can say either of them, दोनों इंटरचेंजेबल यूज करे जा सकते हैं। So flowers and leaves will fall from the trees या फिर flowers and leaves will fall off the trees, right? Look at the next sentence. सब सूना सूना लगेगा। एक्चुअल में सूना सूना की कोई ट्रांसलेशन नहीं ढूंढनी है, यही होता है, ट्रांसलेशन नहीं होता है, फीलिंग होती है, सिचुएशन अपने माइंड में इमेज बनाइए, उससे रिलेटेड वर्ड यूज कर लीजिए, लेकिन उसको फिट कहाँ करना है ये बस सीखने की चीज़ है। So everything will feel so empty, सब सूना सूना लगेगा। Everything will feel so empty, आप ऐसे कह सकते हैं एवरीथिंग विल लुक कलरलेस। हालांकि आपने कुल मिलाकर के बहुत परफेक्टली ना सही, लेकिन एक सिचुएशन रिलेटेड वर्ड यूज करके सिचुएशन थोड़ी सी पहुंचा दी है, फिर सामने वाला भी कॉमन सेंस रखता है, वो खुद से समझ जाएगा कि आप कितना फीलिंग भरना चाह रहे हैं, आवाज़ को ऊपर नीचे करके बोल दीजिएगा। Getting my point? हालांकि ये बहुत नेचुरल तरीके हैं, दोनों तरीके से इस मौसम को डिफाइन किया जा सकता है। So everything will feel empty या फिर एवरीथिंग विल लुक कलरलेस, या फिर कह सकते हैं everywhere will look colourless and empty. यहाँ कहा एवरीथिंग सब कुछ, और एवरीवेयर जब आपने कहा तो आपने सराउंडिंग्स की बात कर दी, एटमॉस्फेयर की बात कर दी। Everywhere will look colourless and empty, सब कुछ एम्प्टी लगेगा, कलरलेस लगेगा ड्यूरिंग ऑटम, यानी जब तक पतझड़ चलेगा। लेकिन भगवान का शुक्र है पतझड़ ज्यादा दिन नहीं रहेगा। जैसे ही हमने कहा ज्यादा दिन नहीं रहेगा तो हमें उसके प्रेजेंस की बात कर रहे हैं, नहीं चलेगा, stay, long last, last long, ये वर्ड तुरंत याद आना चाहिए। फिर सेंटेंस में फिट कहां पर करना है, भगवान का शुक्र है पतझड़ ज्यादा दिन नहीं रहेगा, तो thank God autumn won't last long. Autumn won't last long, last long word use किया जा सकता है, या फिर एक दूसरे तरीके से कह सकते हैं thanks to God. Thanks to God, ये भी काफी ज्यादा कॉमन एक्सप्रेशन है जब आप भगवान का शुक्र करना चाहते हैं, या फिर थैंक गॉड भी कहा जाता है। Thanks to God autumn won't last long, यानी कि ज्यादा समय नहीं चलेगा। अब वॉन्ट लास्ट लॉन्ग ना कह करके आप कह सकते हैं thank God Autumn won't stay longer. Won't stay longer, stay का मतलब भी देखिए, स्टे का मतलब कोई ठहरना वगैरह नहीं है। ये जितने भी वर्ड्स होते हैं इनका मीनिंग हिंदी मीनिंग नहीं होता, सिचुएशन के हिसाब से फीलिंग होती है। आप किसी चीज़ के प्रेजेंस की बात कर रहे हैं, लास्ट लॉन्ग कहकर और स्टे कहकर भी, right. I stayed there in Delhi for 2 weeks, यानी कि मैं दिल्ली में 2 हफ्ते तक प्रेजेंट था। स्टे का मतलब है होना, मौजूद होना, तो और भी रिलेटेड वर्ड हो सकते हैं। Getting my point? Look at the next sentence. तो ये समझ कैसे आएगा, जब आप सुनेंगे ना सिचुएशंस में तो पता चलेगा स्टे वर्ड इस, इस सिचुएशन में यूज कर लिया जाता है, राइट। अगर हम स्टे का मीनिंग निकालेंगे तो स्टे का मतलब हमारे हिसाब से हिंदी से जैसे हमने सीखा, इसका मतलब है किसी होटल में रुकना, राइट। समझ में आया होगा डिफरेंस। जैसे कि पतझड़ के बाद बसंत आएगा, फूल खिलने लगेंगे। पतझड़ जब चला जाएगा, पतझड़ के बाद बसंत आएगा, फूल खिलने लगेंगे। पतझड़ में क्या क्या होगा? Everything will look colourless and empty and the leaves and flowers will fall off the trees. Getting my point? सब कुछ सूना सूना लगेगा, so everything will feel empty, सब कुछ सूना सूना लगेगा। पतझड़ के बाद बसंत आएगा, फूल खिलने लगेंगे। सो आफ्टर ऑटम, अगर हम ये कहें पतझड़ के तुरंत बाद बसंत आ जाएगा, so right after autumn, right लगा दिया आपने, एम्फेसाइज कर दिया, राइट। जैसे talk to me right now, come here right now, so right after autumn, यानी कि पतझड़ के तुरंत बाद spring will come and flowers will bloom. देखिए फ्लावर्स ब्लूम भी करते हैं और ब्लॉसम भी करते हैं, राइट। देखिए दोनों में डिफरेंस समझिएगा। After autumn spring will come and flowers will bloom. एक और दूसरे तरीके से बोल करके देखिए पहले, after autumn the next season will be spring and flowers will bloom. After autumn spring will come, या फिर the next season will be spring. ये ट्रांसलेशन हो गया। हालांकि बोला जा सकता है, मैसेज जा रहा है आपका and your sentence is grammatically correct, so you can say this sentence, you can speak this sentence, right. अब देखिए यहाँ ब्लूम जो हमने कहा और ब्लॉसम, थोड़ी सी अवस्था चेंज है फ्लावर के खिलने की जो अवस्था है। So after autumn spring will come and flowers will blossom. Blossom जब कह कर कह रहे हैं हम तो बिल्कुल पूरे परिपक्व फूल की बात कर रहे हैं, अच्छी तरीके से एकदम जगमगाएगा, पूरा पूरा खिल चुका होगा। और ब्लूम आप जब कह रहे हैं तो उसके खिलने की प्रक्रिया, जब वो खिलने की प्रक्रिया में है तो वो ब्लूम कर रहा है, और ब्लॉसम कब करेगा, जब पूरा का पूरा खिल चुका है। एक और चीज है, फ्लावर फ्लावर भी कर सकता है, जैसे कि after autumn spring will come and flowers will flower. Flowers will flower, flower जो है अपने आप में एक वर्ब भी है, फूल खिलेंगे तो फ्लावर, हालांकि ये कहा जाता है but it is not common. Now एक साल में कितने मौसम आते हैं और आपको सबसे ज्यादा कौन सा पसंद है बसंत के अलावा? इसमें पता है करना क्या है हमको, इसमें हमें ये पूरा का पूरा नहीं सीखना, छोटे-छोटे टुकड़ों से हमें शुरुआत करनी है। एक साल में कितने मौसम आते हैं, इसको सीखते समय एक चीज़ सीखनी है कि आते हैं कि ट्रांसलेशन ना करते हुए मैं उनके एग्जिस्टेंस फीलिंग को समझूं, कहना क्या चाह रहा हूं। मैं ये कहना चाह रहा हूं, so how many seasons are there in a year.
How many seasons are there in a year, एक साल में कितने सीजन्स होते हैं। गेटिंग माय पॉइंट? तो लिटरल शब्दों का ट्रांसलेशन नहीं करना है और टुकड़ों, टुकड़े कर करके सीखना है। So how many seasons are there in a year and which one do you like the most. सबसे ज्यादा के लिए द मोस्ट का इस्तेमाल कर लेते हैं, right. So which one do you like the most besides spring. Besides मतलब है अलावा, इसके साथ साथ, इसके अलावा। गेटिंग माय पॉइंट? तो तीन टुक-, तीन टुकड़ों को यहाँ इकट्ठा बोल दिया गया। How many seasons are there in a year and which one do you like the most besides spring. तोड़ के बोलेंगे, समझ के बोलेंगे तो च-, 300 सेंटेंसेस समझ लीजिए, 300 स्ट्रक्चर समझ लीजिए, बस वही याद करने हैं, उन्हीं को मॉडिफाई करके सारी बातें कही जाती हैं। देखिए इसी चीज़ को एक दूसरे तरीके से बोल करके देखते हैं, right. So how many seasons do we have in a year, ये बहुत नेचुरल कॉमन तरीका है। हमने इसको तो हिंदी के वर्ड्स यूज़ किए हैं, how many seasons are there in a year, लेकिन जब आप कॉन्वर्सेशन में बात कर रहे हैं ना, थोड़ा सा पर्सनलाइज करके बात करते हैं कि यार कितने मौसम होते हैं हमारे यहाँ पे। Getting my point? So how many seasons do we have in a year and which one do you like the most besides spring? Spring को छोड़ के बताइए, और ये क्वेश्चन है आपके लिए, आपको देखिए अपनी English को टेस्ट करना है, so don't be lazy at writing, please लिखना जरूर है कि एक साल में कितने मौसम आते हैं और आपको सबसे ज़्यादा कौन सा पसंद है। स्प्रिंग को छोड़ देना है और साथ में ये भी लिखना है वाई। जैसे कि जो भी मौसम आप English में बताएँगे, लिखने की कोशिश करें 10-12 सेंटेंसेस, तो कौन सा मौसम ज़्यादा पसंद है और क्यों, ये ज़रूर लिखिएगा। हम हर कमेंट को पढ़ते हैं, आपकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी, आपका सेंटेंस ठीक होगा then I give you a like, तो समझ जाएगा करेक्ट है आपका सेंटेंस, और अगर थोड़ा बहुत गलत होगा उसमें करेक्शन की ज़रूरत होगी तो करेक्ट कर देंगे, राइट। सो प्लीज़ लिखिएगा ज़रूर। जैसे कि क्योंकि बसंत ऐसा मौसम है जो सबको ही पसंद आता है, so how many seasons do we have in a year and which one do you like the most besides spring. Spring को छोड़ के कौन से पसंद है, क्योंकि बसंत तो ऐसा मौसम है जो सभी को पसंद आता है। तीन चार तरीके से कहा जा सकता है घुमा फिरा करके, रहेंगे वही basic rules, right, because spring is a season everyone likes. इसमें हमने क्या करा, इसको बिल्कुल नेचुरली कह दिया, हमने इसमें व्याकरण नहीं लगाई हिंदी जैसी, जैसे कि जो सबको पसंद आता है इसको कह दिया जाता है। जैसे कि क्या तुम वही हो जिससे मेरी कल बात हो रही थी, तो जिससे हट जाएगा यहाँ English में बोलते समय, सिंपल कह दिया जाएगा are you the one I was talking to yesterday, right, are you the one I was talking to yesterday. तो हु, हुम, कुछ कहने की जरूरत नहीं है। So because spring is a season everyone likes. या फिर आप इसमें थोड़ा सा अगर जोड़ना चाहें, थोड़ा और ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने के लिए, जोर देने के लिए, so spring is a season that everyone likes, that लगा दिया, इसकी बात कर रहा हूँ। या फिर दैट की जगह विच भी कहा जा सकता है, काफ़ी डिटेल में समझा हुआ है हमने अपने एक दो पुराने सेशंस में दैट और विच में क्या फ़र्क है। So spring is a season which everyone likes.